Hello friends, Divy kitchen में आपका स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो ठंड तो बहुत पड़ रही है। आज दोपहर के खाने में मेरा मन हुआ कि हम कढ़ी चावल बनाएँ। तो आइए चलते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, उसके लिए हमने क्या क्या लिया है। हमने लिया है प्याज, एक बड़ा प्याज हमने कट कर लिया है, हरी मटर, गाजर, गोभी और ये लहसुन मिर्ची हमने बारीक कट कर लिया है, कड़ी पत्ता लिया है और एक कटोरी दही लिया है। तो आइए चलते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये सबसे पहले हम अपना पकौड़ी तैयार करेंगे। तो उसके लिए हम थोड़ा सा बेसन लिए हैं, पाँच बड़े चम्मच। उसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छी तरीके से हम फेंट लेंगे, जिससे इसमें गुठलियाँ ना रहे। जितना अच्छा आप फेंटेंगे उतना ही अच्छा आपका पकौड़ी बन के रेडी होगा। ये देखिए, इसमें एक भी गुठली नहीं है। फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे हम, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर ही इसको फेंटना है, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाती हैं। और गैस हम ऑन कर देते हैं, कढ़ाई में तेल भी डाल देते हैं, जिससे तेल हमारा गर्म हुआ रहेगा तो हम जल्दी से बनाना स्टार्ट कर देंगे। थोड़ा सा हमने हल्दी पाउडर डाला और ये एक हमने आधा चम्मच हमने थोड़ा सा गरम मसाला डाला और ये चिली फ्लेक्स थोड़ा सा, और बहुत ही थोड़ा सा प्याज भी डाल देंगे और पाँच छः पत्तियाँ लेकर हम डालेंगे उस कड़ी पत्ते का कट करके, और थोड़ा सा एक पिंच हम डाल देंगे इसमें खाने वाला सोडा, जो सोडा होता है बेकिंग सोडा, वो डाल देंगे। फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से हम फेंट लेंगे। ये देखिए, ना ज़्यादा बहुत पतला रहे ना ज़्यादा गाढ़ा ही रहे, तभी हमारी पकौड़ियाँ खूब फूली फूली सी बनेंगी। थोड़ी सी हम डालेंगे कड़ी पत्ता, बहुत थोड़ा थोड़ा सा ही डालेंगे जिसमें थोड़ा थोड़ा सा ही टेस्ट आए। बहुत ज़्यादा डालेंगे तो पकौड़ियाँ हमारी बहुत अच्छी टेस्टी नहीं बन पाएंगी। एक तरफ हमने चावल चढ़ा दिया है, चावल हमारा पक रहा है, तेल भी गर्म हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा सा हम लेके डाल के कढ़ी अपना रेडी करेंगे, पकौड़ियाँ कढ़ी की। और बहुत ही टेस्टी कढ़ी बन के रेडी होती है। कढ़ी तो बहुत तरह की बनाई जाती है और कभी-कभी जब दोपहर में हम लोगों को खाने का मन होता है जब कि कढ़ी खाएंगे तो झटपट इसी तरीके से बना लेते हैं। बाकी कढ़ी का एक रेसिपी हम पहले से भी डाल चुके हैं, हर जगह अलग-अलग तरीके की कढ़ी बनाई जाती है। ये ठंड के मौसम में जब गोभी, गाजर और हरी मटर रहता है तब आप इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी कढ़ी बन के रेडी होगी, मसाला कढ़ी। तो ये देखिए, वो कढ़ाई छोटी पड़ती, पकौड़ियाँ हमने उसमें तल लिए, तल कर निकाल लिए हैं। अब हम बड़ी कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, उसमें थोड़ा सा तेल हमने डाल दिया है और गैस ऑन कर दिया है। ये हमने थोड़ा सा लिया है बेसन, पाँच छोटे चम्मच, और इसको अभी अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। कढ़ी का हमको ग्रेवी बनाना है।
ये देखिए अच्छी तरीके से हम फेंट लेंगे और फिर जो हम दही लिए हैं उसको दही को हम इसमें डाल के उसको भी अच्छी तरीके से फेंटेंगे, जिससे कि बिल्कुल भी लम्स फ्री रहे, बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे। दही और बेसन अच्छी तरीके से फेंटा हुआ ना रहना चाहिए। गैस हमने ऑफ़ कर दिया, नहीं तेल ज़्यादा गर्म हो जाएगा। ये देखिए अच्छी तरीके से एक स्मूथ सा पेस्ट जैसा तैयार हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल लेंगे। इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला, दो चम्मच, और इसमें डालेंगे हम टेस्ट के अनुसार नमक। नमक हम इसी में डाल देंगे और मसाले भी हम इसी में ऐड कर देंगे। और फिर इसको हम थोड़ा सा और पानी डाल के ये पूरा हम अपना जो हम लिए हैं बाउल उसको भर लेंगे। अब ये देखिए हम लिए हैं पंचफोड़न। पंचफोड़न तो आप जानते ही हैं, उसमें जीरा, मेथी और सौंफ और राई रहता है। अब हम उसको तेल में डाल दिए हैं। अब हम अपना लहसुन और जो हरी मिर्च हमने कट करके रखा था उसको हम डाल देंगे तेल में। थोड़ा सा उसको फ्राई कर लेंगे लहसुन और हरी मिर्च को और फिर हम डालेंगे प्याज और कड़ी पत्ता। प्याज कड़ी पत्ता हम सबसे पहले इसलिए नहीं डालते हैं, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा फ्राई हो जाता है, तो इतना टेस्ट उसका नहीं आ पाता है। देखिए प्याज और कड़ी पत्ता हम साथ में डाल दिए। इसको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। फिर हम अपनी सारी जो सब्जियाँ हमने कट करके रखी है सब्जियों को डाल देंगे। काफ़ी लेट हो गया है इसलिए जल्दी जल्दी खाना बनाना पड़ रहा है। बच्चे की तबीयत भी नहीं ठीक है, उसको भी देखना पड़ रहा है। नाश्ता वास्ता रेडी हो गया, उस बच्चे को देखे और उसको थोड़ा नाश्ता वास्ता करा के दवा ववा दे के तब फिर हम कहे चले अब दोपहर का खाना बनाएँ। तो कढ़ी खाने का मन था। ये देखिए थोड़ा सा हमारा प्याज और लहसुन मिर्ची थोड़ा भुन गया है, फ्राई हो गया है। अब हम इसमें अपनी सारी सब्जियाँ ऐड करेंगे। देख सकते हैं आप कि किस तरीके का फ्राई हुआ है। बहुत ज़्यादा फ्राई, गोल्डन फ्राई नहीं करना है, बहुत थोड़ा सा ब्राउनिश हो जाए उसके बाद फिर डाल देंगे हम। देखिए अपनी सारी सब्जियाँ हम डाल देंगे और इसी में हम थोड़ा सा बहुत हल्का सा नमक डालेंगे। नमक ऐड करने के बाद थो, बहुत थोड़ा सा और थोड़ा सा दो पिंच तक हम डालेंगे इसमें हींग डालेंगे। और तेल में हम नहीं डालते हैं फ्राई करने में, इस सब्जियों में डालेंगे तो थोड़ा सा हींग का भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब जो हमने बेसन घोल के रखा हुआ था, बेसन और दही, उसमें मसाले भी ऐड किए थे, उसमें हम पानी डाल देंगे, पूरा भर देंगे। ये देखिए अब हम इसमें अपनी कढ़ाई में इसको हम घोल को डाल देंगे।
बहुत अच्छा तड़का लगता है इसमें और फिर बहुत ही अच्छा टेस्टी बनता है हमारा कढ़ी। आप अपने हिसाब से थोड़ा सा और पानी डाल दीजिएगा। ना बहुत ज़्यादा पतला, ना बहुत ज़्यादा, देख सकते हैं आप कि इसका कितना पतला घोल है हमारे कढ़ी का। फिर जब ये बॉयल होने लगेगा तो ये अपने आप गाढ़ा होता चला जाएगा। देख सकते हैं आप कितना पतला है। अब इसको हम थोड़ी देर ढक कर रख देंगे। जब बॉयल आने लगेगा तो फिर इसको हम कलछी से चलाएँगे। दूध भी हमारा आ गया था तो एक तरफ़ हमने दूध चढ़ा दिया है, दूध भी मेरा बॉयल हो रहा है। तो ये देखिए बॉयल हो रहा है। थोड़ा सा हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे, मीडियम, और इसको अच्छी तरीके से पकने देंगे हम। ये देखिए बॉयल हो रहा है। पाँच मिनट हमने बाद जब हमने खोल के देखा तो ये काफ़ी थोड़ा सा थिक हो गया था। तो अब हम इसमें जो पकौड़ियाँ हमने बना के रखी थी उसको हम इसमें डाल देंगे और पाँच मिनट तक और पकने देंगे। फिर हमारी कढ़ी एकदम रेडी हो जाएगी। और चावल भी मेरा पक चुका था तो उसको भी हम थाली में निकाल लिए हैं। आप कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइएगा कि हमारी कढ़ी आपको कैसी लगी कढ़ी चावल। ये देखिए थोड़ा सा हम एक फ्राई पैन लिए हैं, उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे और राई और लाल मिर्च पाउडर का हम अपनी कढ़ी में तड़का लगाएँगे। जब हमारी कढ़ी पक के रेडी हो जाएगी तब हम ऊपर से थोड़ा सा तड़का लगाएँगे। हमारी कढ़ी ये देखिए रेडी हो गई है। अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और कमेंट के द्वारा बताइए कि आपको हमारा रेसिपी कैसा लगता है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।